हेलो, आज इस वीडियो में हम लेसन 25 bholi इसके लास्ट सेक्शन, सेक्शन 3 रीड करेंगे और मैं line by line Hindi meaning भी आपको बताती जाऊंगी। तो चलिए स्टोरी रीड करते हैं और इस स्टोरी को कंप्लीट करते हैं। पर उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। सेक्शन 1 और सेक्शन 2 में हमने रीड किया कि bholi एक छोटी सी प्यारी सी लड़की थी जिसके चेहरे पे चेचक के गहरे दाग थे, जिस वजह से उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस यानी आत्मविश्वास नहीं था। उसके फादर उसको एक दिन स्कूल में एडमिट करवा देते हैं और फिर काफ़ी साल बीत जाते हैं। तो चलिए अब आगे देखते हैं कि कहानी में क्या हुआ। सेक्शन 3 रीड करते हैं। The village became a small town. अब जो गांव था वो एक छोटा सा शहर बन गया था। The little primary school became a high school. छोटा सा प्राइमरी स्कूल अब हाई स्कूल बन गया था। There were now a cinema under a tin shed and a cotton ginning mill. और अब वहाँ पे एक टिन शेड के नीचे सिनेमा भी था और साथ ही कॉटन गिनिंग मिल। ये मिल वो होती है जहाँ पे कॉटन को अलग किया जाता है उसके सीड से। The mail train began to stop at their railway station. और अब मेल ट्रेन भी उनके रेलवे स्टेशन पर रुकने लगी थी। One night after dinner Ramlal said to his wife. एक रात डिनर के बाद रामलाल ने अपनी वाइफ से कहा, then shall I accept Bishambar's proposal? कि क्या मुझे बिशाम्बर का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? Yes certainly, his wife said. उसकी वाइफ कहती है हाँ बिल्कुल। Bholi will be lucky to get such a well to do bridegroom. कि bholi जो है वो बहुत किस्मत वाली होगी जिसको ऐसा दूल्हा मिलेगा। A big shop, a house of his own and I hear several thousand in the bank. एक अपनी दुकान है, घर है अपना और साथ ही कई हज़ार रुपए उसके बैंक में भी हैं। Moreover he is not asking for any dowry. और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि वो किसी तरह का दहेज भी नहीं मांग रहा है। That's right, but he is not so young. ये तो ठीक है लेकिन वो इतना यंग नहीं है। You know almost the same age as I am. वो जहाँ तक कि मेरी ही एज का है। एंड he also limps, और वो थोड़ा लंगड़ाता भी है। Moreover the children from his first wife are quite grown up. और सबसे ज़्यादा कि उसके बच्चे जो उसकी पहली बीवी से हैं वो भी काफ़ी बड़े हो गए हैं। So what does it matter, his wife replied. फिर उसकी वाइफ जवाब देती हैं, सो इससे क्या फ़र्क पड़ता है। 45 और 50 it is not great age for a man. कि 45 या 50 जो है वो आदमी के लिए कोई बड़ी उम्र नहीं होती है। We are lucky that he is from another village and does not know about her pock marks and her lack of sense. कि हम तो बहुत लकी हैं कि वो दूसरे गांव से है और वो नहीं जानता कि इसके चेहरे पे चेचक के निशान हैं और साथ ही इसमें सेंस की कमी है। If we don't accept this proposal she may remain unmarried all her life. अगर हम शायद इसका प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो वो पूरी ज़िंदगी अनमैरिड ही रह जाएगी।
Yes, but I wonder what Bholi will say. हाँ, लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि भोली क्या कहेगी। What will that witless one say? तो उसकी वाइफ कहती है कि वो एक बुद्धिहीन क्या कहेगी। She is like a dumb cow. वो तो एक गूंगी गाय की तरह है। Maybe you are right, muttered Ramlal. Ramlal बुदबुदाते हैं कि शायद तुम ठीक हो। In the other corner of the courtyard, Bholi lay awake on her cot, listening to her parents' whispered conversation. आंगन के दूसरे कोने में भोली जो है वो लेटी हुई थी चारपाई पे और सुन रही थी अपने माँ बाप को फुसफुसाते हुए। Vishambarnath was a well to do grocer. Vishambarnath एक खाता पीता किराने का व्यवसायी था। He came with a big party of friends and relations with him for the wedding. शादी के लिए वो दोस्तों और रिश्तेदारों की एक बहुत बड़ी पार्टी के साथ आया। A brass band playing a popular tune from an Indian film headed the procession with the bridegroom riding a decorated horse. और उसके साथ बारात के आगे एक बैंड चल रहा था जो इंडियन फिल्म की ट्यून बजा रहा था और घोड़े पर दूल्हा था। Ramlal was overjoyed to see such pomp and splendour. Ramlal बहुत खुश हुआ इतनी ज़्यादा शानदार बारात देखकर। He had never dreamt that his fourth daughter would have such a grand wedding. उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि उसकी चौथी बेटी की शादी इतनी शानदार होगी। Bholi's elder sisters who had come for the occasion were envious of her luck. और भोली की बड़ी बहनें जो इस मौके के लिए आई थीं वो उसकी किस्मत से जल गईं। When the auspicious moment came, the priest said, और जब वो शुभ घड़ी आई तो पुजारी ने कहा, ब्रिंग the bride, कि दुल्हन को लेकर आओ। Bholi, clad in a red silken bridal dress, was led to the bride's place near the sacred fire. और भोली जो है वो बिल्कुल लाल रंग की सिल्क की दुल्हन के कपड़ों में आती हैं वो, और उस जगह पे जहाँ पर कि पवित्र आग जल रही थी। Garland the bride, one of his friends prompted Bishambarnath. Bishambarnath के एक दोस्त ने उससे कहा कि अब दुल्हन को हार पहनाओ। The bridegroom lifted the garland of yellow marigold. और अब दूल्हे ने येलो मैरीगोल्ड मतलब गेंदे के फूलों का जो हार था वो उठाया। A woman slipped back the silken veil from the bride's face. और एक औरत ने जो सिल्कन घूंघट था, व्हील क्या होता है घूंघट, वो दुल्हन के चेहरे से हटाया। Bishambar took a quick glance. Bishambar ने हल्की सी उस पर निगाह डाली। The garland remained poised in his hand. और जो हार था वो उसके हाथों में ही रह गया। The bride slowly pulled down the veil over her face. और अब फिर दुल्हन ने वो घूंघट दोबारा से अपने चेहरे पे कर लिया। Have you seen her, said Bishambar to the friend next to him. अब बिशाम्बर ने जो उसके बराबर में दोस्त था उससे कहा, क्या तुमने उसे देखा? She has pock marks on her face. उसके चेहरे पे चेचक के दाग हैं। So what, you are not young either.
तो उसके दोस्त ने कहा तो क्या हुआ, तुम भी तो यंग नहीं हो। Maybe but if I am to marry her, her father must give me 5,000 rupees. तब वो बिशाम्बर कहता है कि अगर मुझे उससे शादी करनी है तो उसके फादर को, उसके पिता को मुझे 5,000 रुपये देने होंगे। Ramlal went and placed his turban, his honour, at Bishambar's feet. अब इस पे रामलाल जो उसके पिता थे bholi के, वो जाते हैं और अपनी पगड़ी, टर्बन क्या होती है पगड़ी, वो उतार के उसके पैरों में रख देते हैं, अपनी इज्जत को उसके पैरों में रख देते हैं। Do not humiliate me, और वो उसको कहते हैं कि मुझे बेइज्जत मत करो। Take 2,000 rupees, 2,000 रुपये ले लो। No 5,000 or we go back, keep your daughter. इस पर बिशाम्बर कहता है नहीं 5,000 रुपये वरना हम वापस चले जाते हैं, अपनी डॉटर को, अपनी बेटी को रखो। Be a little considerate please, if you go back I can never show my face in the village. इस पर bholi के पिता कहते हैं कि थोड़ा तो समझिए, अगर आप वापस चले गए तो मैं किसी को गांव में अपना चेहरा नहीं दिखा सकता। Then out with 5,000, तो वो उससे कहते हैं तो फिर हमें 5,000 रुपये चाहिए। Tears streaming down his face, Ramlal went in, opened the safe and counted out the notes. और अपने चेहरा उसका आंसू से भरा हुआ था रामलाल का, और वो अंदर जाते हैं, सेफ खोलते हैं, मतलब अलमारी खोलते हैं और नोटों को गिनते हैं। He placed the bundle at the bridegroom's feet, और वो दूल्हे के पैरों में बंडल रख देते हैं। On Bishambar's greedy face appeared a triumphant smile, और इस पे बिशाम्बर के लालची चेहरे पर एक मुस्कुराहट, जो जीत की मुस्कुराहट दिखाई दी थी। He had gambled and won, उसने जुआ खेला था और वो जीत गया। Give me the garland, he announced, वो अनाउंस करता है कि मुझे हार दो। Once again the veil was slipped back from the bride's face, और एक बार फिर दोबारा जो घूंघट था वो दुल्हन के चेहरे से हटता है। But this time her eyes were not downcast, लेकिन इस बार उसकी आंखों में बिल्कुल निराशा या दुख नहीं था। She was looking up, looking straight at her prospective husband. इस वक्त वो सीधा देख रही थी अपने होने वाले हस्बैंड को। And in her eyes there was neither anger nor hate, only cold contempt. और इस वक्त उसकी आंखों में ना तो गुस्सा था ना नफरत थी, सिर्फ एक घृणा की भावना थी, एक तिरस्कार, एक अपमान था। Bishambar raised the garland to place it round the bride's neck. और अब बिशाम्बर जो है वो हार को उठाता है उसको दुल्हन के गले में डालने के लिए। पर before he could do so, लेकिन इससे पहले वो ये कर सकता, Bholi's hand struck out like a streak of lightning. Bholi का हाथ तेज़ी से, एकदम बिजली की तेज़ी से आता है। And the garland was flung into the fire, और जो हार था वो जाके गिरता है आग में। She got up and threw away the veil. वो उठती है और अपने घूंघट को एक तरफ फेंक देती है। पिताजी, said Bholi in a clear loud voice, और इस वक्त bholi जो है वो बिल्कुल साफ और तेज़ आवाज़ में कहती है। And her father, mother, sisters, brothers, relations and neighbours were startled to hear her speak without even the slightest stammer.
और अब उसके पिता, माता, बहनें, भाई, सारे रिश्तेदार, उसके पड़ोसी सब उसको हैरत से शॉक्ड होकर देखते हैं जब वो सुनते हैं कि वो बिना हकलाए हुए, ज़रा सा भी बिना हकलाए हुए बोली थी। पिताजी, take back your money. और वो उसको कहती है अपने फादर को कि ये पैसा वापस ले लो। I am not going to marry this man. Ramlal was thunderstruck. वो कहती है कि मैं इस आदमी से शादी नहीं करने जा रही हूँ। और रामलाल जो है वो हक्का बक्का रह जाते हैं। The guest began to whisper, so shameless, so ugly and so shameless. अब जो मेहमान थे बाकी वो फुसफुसाने लग जाते हैं, कितनी बेशरम है, इतनी बदसूरत और इतनी बेशरम। Bholi, are you crazy, shouted Ramlal. Ramlal चिल्लाता है, क्या तुम पागल हो? You want to disgrace your family. क्या तुम अपनी फैमिली को बेइज्जत करना चाहती हो? Have some regard for our इज्जत। वो कहता है कि हमारी इज्जत का तो ख्याल करो। For the sake of your इज्जत, सेड bholi. bholi कहती है कि आपकी इज्जत के लिए ही। I was willing to marry this lame old man. मैं इस लंगड़े बूढ़े आदमी से शादी करने के लिए तैयार हो गई थी। But I will not have such a mean, greedy and contemptible coward as my husband. But मैं कभी भी ऐसे आदमी को हस्बैंड नहीं बनाऊंगी जो कि इतना मतलबी, लालची, इतना घटिया और कायर होगा। I won't, I won't, I won't. वो सख्ती से कहती हैं कि मैं नहीं करूँगी। What a shameless girl, we all thought she was a harmless dumb cow. तभी कोई कहता है कि कितनी बेशरम लड़की है, हम सोचते थे कि ये एक नुकसान ना पहुंचाने वाली गूंगी गाय है। Bholi turned violently on the old woman. अब इस पर bholi जो है वो बूढ़ी औरत की तरफ हिंसक तरीके से मुड़ती है। Yes aunty, you are right. हाँ आंटी, आप ठीक हो। You all thought I was a dumb driven cow. आप सब सोचते थे कि मैं एक गूंगी गाय थी। That's why you wanted to hand me over to this heartless creature. इसीलिए आप मुझे इस बिल्कुल हार्टलेस, जिसका दिल नहीं है, एक ऐसे क्रिएचर के हवाले करना चाहते थे। But now the dumb cow, the stammering fool is speaking. लेकिन अब ये गूंगी गाय, ये हकलाने वाली बेवकूफ़ बोल रही है। Do you want to hear more? क्या आप इससे ज़्यादा सुनना चाहती हो? Vishambharnath the grocer started to go back with his party. अब जो विशंभरनाथ था वो जाना शुरू कर देता है अपनी पार्टी के साथ। The confused bandsman thought this was the end of the ceremony and struck up a closing song. अब जो बैंड्समैन थे, जो बैंड वाले थे सब, वो सोचते हैं कि सेरेमनी ख़त्म हो गई और अब वो एक क्लोजिंग सॉन्ग बजाना शुरू कर देते हैं। Ramlal stood rooted to the ground. और रामलाल जो है वो बिल्कुल अब ग्राउंड में ही बैठ जाता है, ज़मीन में ही। His head bowed low with the weight of grief and shame. उसका जो सर है वो झुका हुआ है दुख से और शर्म के बोझ से। The flames of the sacred fire slowly died down. और जो वो पवित्र आग थी उसकी जो लपटें थी वो भी अब धीरे धीरे कम हो गईं। Everyone was gone. सभी जा चुके थे। Ramlal turned to Bholi and said. अब रामलाल bholi की तरफ मुड़ता है और उसने कहा, But what about you, no one will ever marry you now. अब वो उससे कहते हैं कि तुम्हारे बारे में क्या, अब तुमसे कभी कोई शादी नहीं करेगा। What shall we do with you, हम तुम्हारे लिए क्या करेंगे। And Sulekha said in a voice that was calm and steady. और अब जो सुलेखा वो एक ऐसी आवाज़ में कहती है जो बिल्कुल शांत है और सीधी आवाज़ में कहती है, don't you worry पिताजी, in your old age I will serve you and mother and I will teach in the same school where I learn so much. तो वो उनको कहती है कि आप बिल्कुल परेशान मत हो, आपके जब आप बूढ़े हो जाओगे मैं आपकी सेवा करूँगी और माँ की सेवा करूँगी और मैं जिस स्कूल में मैंने इतना कुछ सीखा है वहाँ पढ़ाऊँगी। Isn't that right ma'am? अब वो अपनी मैम की तरफ मुड़कर कहती है क्या ये सही नहीं? The teacher had all along stood in a corner watching the drama. Teacher जो थी वो एक कोने में खड़ी हुई थी और ये सब देख रही थी। Yes Bholi, of course, she replied. उन्होंने जवाब दिया कि हाँ भोली बिल्कुल। And in her smiling eyes was the light of a deep satisfaction that an artist feels when he contemplates the completion of his masterpiece. और उनकी आंखों में ऐसी चमक थी, एक डीप सेटिस्फैक्शन की, संतुष्टि की चमक, जैसे कि एक आर्टिस्ट की आंखों में होती है जब वो फील करता है, विचार करता है कि हाँ उसने अपनी सबसे अच्छी मास्टरपीस को पूरा कर लिया है। और इस तरह से टीचर से मिलना भोली की ज़िंदगी का एक टर्निंग पॉइंट था। उसकी लाइफ एजुकेशन हासिल करके बिल्कुल बदल गई।